नमस्कार दोस्तों, Devarshi Mishra Training Channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम अपना रिज्यूमे बनाते हैं, अपनी PowerPoint प्रेजेंटेशन बनाते हैं और रिपोर्ट बनाते हैं और सामने वाले को भेजते हैं। सामने वाला हमसे ये कहता है कि नहीं, आपको अपना रिज्यूमे दूसरे फॉर्मेट में भेजना है, अपनी रिपोर्ट या प्रेजेंटेशन दूसरे फॉर्मेट में भेजनी है। फॉर एग्जाम्पल, आप अपना रिज्यूमे वर्ड फॉर्मेट में बनाते हैं, सामने वाला आपसे कहता है नहीं pdf फॉर्मेट में भेजो, या आप pdf फॉर्मेट में बनाते हैं तो सामने वाला बोलता है नहीं इसको वर्ड फॉर्मेट में भेजो। उसी तरीके से आप PPT बनाते हैं, सामने वाला बोलता है इसको pdf फॉर्मेट में कन्वर्ट करके भेजो, या आपकी जो फाइल है उसका फाइल साइज बहुत हैवी है, इसको छोटा करके भेजो। हमें से कई लोगों को इसकी वजह से बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हमें नहीं पता होता है कि इसको किस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है। आज के वीडियो में हम प्रैक्टिकली सीखेंगे कि ये सारे फीचर्स किस तरीके से यूज किए जाते हैं। तो दोस्तों, प्रैक्टिकली सीखने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब देखिए दोस्तों, हमारे सामने यहाँ पर डेस्कटॉप पर एक फाइल है, एक रिज्यूमे है बेसिकली, जो कि एक फ्रेशर मैकेनिकल इंजीनियर का रिज्यूमे है, जो कि pdf फॉर्मेट में है। हमने इसको ईमेल किया, जिसको सामने वाले ने रिसीव करने के बाद बोला कि नहीं, इसको वर्ड फॉर्मेट में चेंज करके भेजिए। तो हम इसको वर्ड फॉर्मेट में कैसे चेंज करेंगे, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे गूगल पे। गूगल पे हमें जाके लिखना है convert pdf to Word. जैसे ही हम इस पर टाइप करेंगे और सर्च करेंगे, देखिए हमारे सामने कई सारे वेबसाइट्स ओपन होकर आएंगे, जहां पर एक वेबसाइट है जिसका नाम है I love P D F dot com. हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं हमारे सामने ये पेज ओपन होकर आएगा। इस पर देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है कन्वर्ट pdf का। आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके सामने मल्टीपल ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे आप JPEG को भी pdf फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं, वर्ड को भी pdf में कर सकते हैं, PowerPoint को भी pdf में कर सकते हैं, excel को भी pdf में कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें pdf को वर्ड में कन्वर्ट करना है, तो देखिए हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें सेलेक्ट करनी है वो pdf फाइल। तो देखिए यहाँ पर डेस्कटॉप पर हम जाएंगे, इस फाइल को सेलेक्ट करेंगे और ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम ओपन पर क्लिक करेंगे, देखिए हमारे सामने ये ऑप्शन आ गया कन्वर्ट टू वर्ड। हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये फाइल कन्वर्ट होना शुरू होगी। इसके बाद देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा डाउनलोड वर्ड। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने यहाँ पर जो फाइल है वो कन्वर्ट होकर ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगी वर्ड फॉर्मेट में। अब जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, देखिए ये फाइल हमारे सामने ओपन हो जाएगी, जो कि pdf से अब वर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट हो चुकी है। आप देख सकते हैं आपके सामने फाइल ओपन हो गई है। तो इस तरीके से देखिए आपने pdf फाइल को वर्ड फाइल में कन्वर्ट कर दिया। उसी तरीके से दोस्तों अगर हम इसको किसी दूसरे फॉर्मेट में भी चेंज करना चाहें तो भी हम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अब देखिए जैसे आ, हमें इसी pdf को JPEG फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है, तो देखिए हम इस पर भी कर सकते हैं। हम इस पर गए और अगेन हमको pdf फाइल को JPEG फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है, तो हमने इसको सेलेक्ट किया, हम ओपन पर गए।
अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ गया कन्वर्ट टू JPEG, हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने देखिए ऑप्शन आ गया डाउनलोड JPEG इमेजेस। हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए हमारे सामने एक, एक फोल्डर बनकर आ गया, जिस पर देखिए हमारे सामने ये जो कि हमारा जो रिज्यूमे था उसकी जो फाइल थी वो JPEG फॉर्मेट में कन्वर्ट हो चुकी है। आप देख सकते हैं, ये देखिए, राइट। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर pdf फॉर्मेट को JPEG फॉर्मेट में भी कन्वर्ट कर दिया गया। उसी तरीके से अगर आप चाहें तो इसी pdf फॉर्मेट को PowerPoint फॉर्मेट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए जैसे हमने इस पर क्लिक किया, अब हमें दोबारा से pdf फाइल को सेलेक्ट करना है। हम यहाँ पर गए, हमने इसको सेलेक्ट किया। अब देखिए यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन आ गया कन्वर्ट टू PPTX। अब जो हमारी ये PPT, सॉरी pdf file है ये PowerPoint फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो देखिए जैसे ही हमने इस पर डाउनलोड पर क्लिक किया, अब जो फाइल हमारी pdf फॉर्मेट में थी, अब देखिए ये हमारे सामने PowerPoint फॉर्मेट में कन्वर्ट हो गई। देखिए हम इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने ये PPT फॉर्मेट में दिखेगी। आप देख सकते हैं ये PPT फॉर्मेट में कन्वर्ट हो गई। तो ये बेहतरीन ऑप्शन है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा एक और बहुत इंटरेस्टिंग फीचर जो मुझे लगा, आप इसी pdf फॉर्मेट को चाहें तो excel फॉर्मेट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। जी हाँ, देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है pdf to Excel. हम इस पर जाते हैं और इसी pdf फाइल को excel फॉर्मेट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने ऑप्शन का इस्तेमाल किया और इसको excel शीट में कन्वर्ट करने की कोशिश की है। देखिए कन्वर्ट हो रहा है और जैसे ही ये कन्वर्ट होगा ये आपके सामने होगा। डाउनलोड excel का ऑप्शन आ गया, मैंने इस पर क्लिक किया। अब आप देख सकते हैं हमारा रिज्यूमे ये हमारे सामने excel फाइल में भी कन्वर्ट हो जाएगा। ये हो रहा है, देखिए हमारे सामने ये फाइल आ गई जो कि अब ये excel शीट में है। तो देखिए ये कितना ज़बरदस्त फीचर है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आपको आपकी फाइल या डॉक्यूमेंट या रिज्यूमे को अलग-अलग फाइल्स में कन्वर्ट करके दे सकता है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर कंप्रेस pdf का भी ऑप्शन आ रहा है। कॉम्प्रेस pdf का मतलब है अगर जो फाइल साइज है अगर आप उसको कॉम्प्रेस करके छोटा करना चाहते हैं तो उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। देखिए मैंने इस फीचर पर क्लिक किया, यहाँ पर मैंने pdf फाइल को सेलेक्ट किया और इसके बाद मैंने ओपन पर क्लिक किया। अब आप देखेंगे थोड़ी देर में कि ये जो फाइल साइज है वो छोटा हो जाएगा। देखिए ऑप्शन आ रहा है कॉम्प्रेस pdf का, मैंने इस पर क्लिक किया। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर ये ऑप्शन दिखा रहा है कि जो मेरी फाइल है वो एट्टी पर, एट्टी फोर परसेंट तक स्मॉलर हो गई है, मतलब 163.59 केबी से 27.28 केबी तक हो गई है और देखिए डाउनलोड भी हो गई है, राइट।
अब आप देख सकते हैं जो मेरे सामने अब जो फाइल साइज है वो छोटा फाइल साइज हमारे सामने ओपन होकर आएगा, जो कि कॉम्प्रेस्ड है, जो पिछला था उससे काफ़ी छोटा है। तो आप इस फीचर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं आप इस फीचर का इस्तेमाल कर सकते हैं जो फाइल साइज को छोटा भी कर सकता है और आपके रिज्यूमे को पहले से काफ़ी कॉम्प्रेस भी कर सकता है। तो दोस्तों याद रखिएगा इस वेबसाइट का नाम I love P D F dot com, जिसका इस्तेमाल करके आप अपने वर्ड फाइल को pdf में, pdf फाइल को वर्ड में या किसी भी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा। आई होप इस वीडियो ने आपके कुछ डाउट्स क्लियर किए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा और अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप नीचे comment बॉक्स में लिखकर मुझे पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.